एपिसोड नंबर 318 की स्टार्टिंग होती है और मई कह रही होती है, तुमने मुझे धोखा दिया है। और फिर वो इशारे करते हुए अपने लोगों से कहती है, आगे बढ़ो और इन लोगों को धोखा देने की सजा दो। फिर वो दोनों बॉडीगार्ड आगे बढ़ते हुए कहते, यस मैडम। मई की ये सब बातें सुन वो पहला व्यक्ति चौंकते हुए कहता है, अरे नहीं, उसे पता चल गया और चलो भागो यहाँ से, हम उनका मुकाबला नहीं कर सकते। फिर तभी वो बॉडीगार्ड उसे एक मुक्का मारते हुए कहता है, क्या सच में तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम हमसे बचकर भाग सकते हो? और फिर वो दूसरा बॉडीगार्ड दूसरे व्यक्ति को मारते हुए कहता है, एक बार कस्टमर से पैसे लेने के बाद तुमको उसका काम करना ही चाहिए। और वहीं वानबई उन दोनों व्यक्तियों को पीटता देख मन में कह रही होती है, अरे नहीं, मेरी वजह से उन दोनों को पीटा जा रहा है, अब जल्द से जल्द मुझे ये रस्सी काटने के लिए कुछ ढूंढना होगा ताकि मैं यहाँ से बाहर निकलकर पुलिस को बुला सकूँ। और फिर तभी वानबई को एक ब्लेड मिलती है और वो ब्लेड से रस्सी काटने लगती है। और फिर तभी मेई वानबई के पास आकर उसकी गर्दन पर चाकू रखती हुए उससे कहती है, तुम घटिया लड़की, मुझे तो अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि तुमने उन दोनों व्यक्तियों को मना लिया खुद को रिहा करने के लिए। और क्योंकि तुम लोगों को बहकाने में बहुत ही ज़्यादा माहिर हो तो मुझे लगता है कि तुमने भी कई बार चांगवान को धोखा दिया होगा, है ना? और फिर वान कहती है, मैं तुम ये जो कुछ भी कर रही हो ये इलीगल है और इसके लिए तुमको जेल जाना होगा। और ये सब कहते हुए वो रस्सी भी काट रही होती है और मन में कहती है, मुझे उसे पकड़ना होगा, लेकिन मैं यहाँ से तब तक नहीं निकल सकती जब तक मैं ये रस्सी नहीं काट लेती। वानबई की ये सब बातें सुन में ही कहती है, मैं उस व्यक्ति जैसी बिल्कुल नहीं हूँ जो तुम्हारे सुंदर चेहरे पे मर मिट जाता है। और क्योंकि वानबई तुम व्यक्तियों को लुभाने में बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट हो चुकी हो तो मैं ये नहीं चाहती कि तुम ये स्किल्स बर्बाद करो। फिर वो अपने गार्ड से कहती है तुम दोनों यहाँ पर आओ, मैं इस लड़की को तुम दोनों पर छोड़ती हूँ, तुम दोनों जो चाहो उसके साथ कर सकते हो, बस इस बात का ख्याल रखना कि वो ज़िंदा रहे, क्योंकि मैं खुद ही अपने हाथों से उसे मारूँगी। फिर वो दोनों बॉडी गार्ड यान की ओर आगे बढ़ते हुए कहते आपका शुक्रिया मैडम। और वहीं वन बाई उन दोनों बॉडी गार्ड को अपनी ओर आता देख हैरानी से मन में कहती है, क्या नहीं, मैं उन दोनों को खुद को छूने नहीं दे सकती, मुझे उन्हें तब तक रोक कर रखना होगा जब तक मैं अपने हाथों की ये रस्सियाँ काट नहीं लेती। और फिर मैं ही कहती है, वान भाई तुम अपनी ज़िंदगी के अंतिम पल को अच्छी तरह से एंजॉय करो। और वान भाई तुम चिंता मत करो, इस समय यहाँ पर जो कुछ भी होगा मैं उसे रिकॉर्ड करूँगी और उस वीडियो को चांगयान को भेजूँगी। मैं चांगयान का वो चेहरा देखने के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ जब वो तुम्हें किसी और व्यक्तियों के साथ सेक्स करते हुए देखेगा। और फिर वान भाई उससे कहती है, सच में मैं तुम बहुत ही घटिया औरत हो। ये बातें सुन में गुस्सा हो जाती है और फिर वो उसका चेहरा पकड़ चिल्लाते हुए कहती है, क्या तुमने क्या कहा? और अब तुम देखती जाओ कि तुम्हारे साथ क्या क्या होता है, अब तुम थोड़ी देर बाद मुझसे दया की भीख मांगोगी। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 318 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।